तो इस वक्त में सबसे पहले बात कर लेते हैं करनाटक की जहां चुनावी महाल गरमाया हुआ है और करनाटक में चुनाव आयोग की एक टीम दाउरा कर रही है जिसमें मुख चुनाव आयोग और दूसरे आयोग भी शामिल है बेहत महतपूर्ण है यह करनाटक में चुनाव आयोग का डौरा क्योंकि चुनाव आयोग लगातार इस बात को देख रहा है कि क्या कुछ तयारियां वहाँ की गई है तो ये दोरा बेहत महतपूर्ण और इसी के साथ वहां की सियासत भी गर्मा गई है मुकिन निर्वाचन आयोगत राजी उकुमार और निर्वाचन आयोग के वरिष्ट अधिकारियों का आज से तीन दिन का करनाटक दोरा शुरू हुआ है आयोग विधानसभा चुनाव की तैयारियों के सिलसले में बेंगलूरू में चुनाव अधिकारियों और वरिष्ट पुलिस करमचारियों के साथ बैठके कर रहा है आयोग राजनेतिक दलों के प्रत्निधियों के साथ बाचीत करेगा और स्वतंत्र तथा निस्पक्ष चुनाव के लिए उनसे सुझाव मांगेगा चुनाव आयोग यात्रा के दूसरे दिन चुनावपूर तयारियों के बारे में 34 जिलों के चुनाव अधिकारियों के साथ बैठक कर रहा है निर्वाचन आयोग अपने दोरे के अंतिम दिन मीडिया को भी संबोधित करेगा तो कई अंगल हैं इस दोरे के निर्वाचन आयोग के वहीं राज में चुनावी सुक्बुगाट के साथ ही बीजेपी ने अपनी सक्रियता वढ़ाई है अपने जनाधार को और मजबूत करने के लिए पूरी ताकत लगाई है पार्टी ने इस वर्ष पीम मोधी करनाटक में पांच रहलिया कर चुके हैं पार्टी के दूसरे दिगज निता भी राज में लगातार दौरे कर रहे हैं भाश्पा के राश्ट्य अध्यक्ष जेपी नडडा आज बेंगलूरू में विजय संकल प्यात्रा को हरी जंडी दिखाएंगे और एक रोड़ शो में हिस्सा लेंगे उसके बाद भाश्पा ध्यक्ष बेंगलूरू के के आर पुरम मैदान में एक जंसमा को भी संबोधित करेंगे बीजेपी डबल इंजन की सरकार और विकास के एजेंडे पर चुनाव लड़ना चाह रही है और इसको लेकर जनता के बीच में जा रही है राज में पांच साल के विकास की तस्वीर और उपलब्धियों का लेखा जो खा यानि उपलब्धियों का रिपोर्ट कार्ड लेकर लोगों के बीच जा रही है पार्टी वहीं कांग्रेस पार्टी ने प्रियंका गांधी को आगे करके महिला वोटर्स पर जादा फोकस किया है महिला वोकर्स पर वोटर्स पर जादा फोकस कर रही है कांग्रेस पार्टी प्रियंका गांधी को आगे किया है दरसल एक के बाद एक चुनावें बीजेपी को मिल रही जीत में साइलेंट वोटर्स ट्रम्प कार्ट साबित हो रहे हैं साइलेंट वोटर्स कौन है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद बताया था कि ये साइलेंट वोटर कोई और नहीं बलकी महिलाएं हैं और लगातार बीजेपी को इनका साथ मिल रहा है और अब प्रियंका गांधी को आगे कर कॉंग्रिस ने महिला वोटर्स को अपने पाले में लाने की कवायद शुरू कर दी है यूपी में भी लड़की हूँ लड़ सकती हूँ की कवायद शुरू की थी उत्तरप्रदेश में लड़की हूँ लड़ सकती हूँ की तरज पर कॉंग्रिस ने करनाटक में महिलाओं के लिए ना नायकी यानि मैं भी नेता के तरज का नारा दिया है कॉंग्रिस ने महिलाओं के प्रती परिवार 2000 रुपए का मासिक भता 200 यूरूट बिजली फ्री और कई अन्य फ्री भी योजनाय घोशित की है करनाटक में कॉंग्रिस का एजन्डा पुरानी पेंशन स्कीम भी है जो वो 36 गर राजस्थान और हिमाचल प्रदेश में लागू करने का दावा करती है पार्टी पुरानी पेंशन स्कीम का एजन्डा तो चला रही है लेकिन इसके रेविन्यू मॉडल पर खामोश है कहां से पैसा आएगा इसके लिए ये नहीं बता सकते रही है पार्टी ऐसा रगता है कि कॉंग्रिस मानती है कि शॉर्टकट की सियासत ही इस दौर में उसका बेड़ा पार करेगी है इसलिए शॉर्टकट की सियासत फ्री बी की सियासत जारी है इजेपी ने पार्टी के अंदर गुडबाजी को समाप्त करने के लिए बसब राज बंबाई के नित्रत में चुनाव लड़ने का मन बनाया है। ये सवाल बहुत सारे लोग पूछना है विपक्षी दल भी पूछना है और कहीं कांग्रेस के कारिकरता भी इस विशे में जानना चाहते हैं कि आफिर कांग्रेस में आला कमान कौन है क्या मलिक आरजुन खडगे या फिर गांधी परिवार की सरपरस्ती में ही ये पार्टी च चलते हैं आईशा क्या आप हमें सुन पा रही है जी आईशा आईशा हमेरे साथ जुड़ी हुई है आईशा आप से जानना समझना चाहते हैं कि आज जो राजनेतिक गतविधिया है और उसके साथी साथ चुनाव आयोग का दौरा क्या जानकारी देंगी आप जी हाँ बिलकुल जैसे ही चुनाव आयोग की टीम बैंगलोर पहुंची है आज तो चुनावी सरगर्मियां तेज हो गई हैं और तमाम राजनेतिक पार्टियों में काफी हलचल नजर आ रही है और चुनाव आयोग की तरफ से मुख्या चुनाव आयोग जो हैं राजीव क गुमार और दूसरे आला अधिकारी आज बैंगलोर में लगातार बैठोकों का सिलसिला शुरू किया और आज शाम को बैंगलोर में एक इंक्लूजिव डेमोक्रेसी पर अंतराश्टिया सेमिनार है और इसमें आज भाग लेंगे और इसके अलावा चुनाव आयोग के सामन ठीवासी साथ करेंगी और अपने बात अबर आजएंगे क्यूंकि कांगरेस एक तरफ से लगातार आरोप लगाती रही कि जो वोतर लिस्ट है उसमें से कई लोगों के नाम डिलीट हुए हैं लेकिन चुनाव आयोग ने साफ कर दिया था कि अ अगर वोटर लिस्ट में ना मतदाता हैं और फाइनल वोटर लिस्ट जो है वो तैयार हो चुकी है और चुनाब आयो के सुत्रों के मताबिक खरीब बारा लाक नए मतदाता इसमें जोड़े गए हैं और खरीब छे लाक ऐसे हैं जिनके नाम डिलीट किये गए हैं और ये छे तमाम वेरिफिकेशन के बाद क्योंकि कुछ लोगों के आइडेटिफिकेशन सही नहीं थे कुछ लोगों के दो बार वोटर आइडिलिस्ट बने हैं कुछ लोगों के एक तस्वीर के साथ तीन-चार वोटर लिस्ट बने हैं तो इस तरह की गलट डेटा देने की वज़े से कई वोटर लिस्ट में जो ना की नहीं करेगा तो इसकी पूरी तैयारी नजर आ रही है अभी देखना दिल्चस्प होगा कि शनिवार को जब चुनाव आयोग प्रेस कांफरेंस करेंगे उस वक्त क्या डीटेल सामें निकल कर आता है क्योंकि यही कहा जा रहा है राजनितिक राजनितिक सूत्रों के मताबि कि खरीब 27 से 28 तारिक तक करनाटक में कोड अफ कंड़क लागू हो सकता है तो ऐसे में तमाम राजनितिक पार्टियां कमर कसली है और मैदान में उतरने के लिए तयार है जी जी निश्चित तोर पर तो सियासी गदविधियों के विशह में आप से जानना चाहते हैं आज ब जी हाँ बिलकुल बीजेपी की तरफ से चुनावी प्रक्रिया जो है पहले से बहते तरीके से रन्नीती बीजेपी हमेशा से बनाती रही है और ये रन्नीती जो हमने देखा कि बीजेपी लगभग एक सार पहले से ही बूत लेवल से तयार करना शुरू कर दिया था और जो बीजेपी के वरिश नेता है, अमिच शाह उन्होंने लगातार कारेकरताओं में उत्सा और उन्हें मोटिवेट किया है और लगातार उनकी जो यात्रा रही है करनाटक में, इसके चलते बीजेपी के कारेकरता काफी उत्साहित और चुनाव लड़ने की तैयारी में जुटे बीजेपी एक तरफ प्रधान मंत Metall करनाटैंगे तुमाम जो विकास शीलियोजनाएं बीजेपी और लोगों विकास और इस विकास के मंतर के जरिये बीजेपी को यखीन है कि करनाटर के मददाता इसको देखेंगे कि किस तरह सी विकास और लोगों ने इसका लोगों तक फैदा पहुंचा है तो दूसरे तरफ कॉंग्रेस भी आरोप रत्यारोप का सिलसला और लगातार तीखे तेवर हुए बीजेपी सरकार पर हमले तेज़ करती रही है तो कॉंग्रेस अपनी तरफ से तैयारी में जुटी हुए और कॉंग्रेस को कॉंग्रेस का ये कहना है कि क्यूंकि कॉंग्रेस ये मान रही है कि करनाटर के चलते उन्हें फैदा पहुंच सकता है लेकिन बीजेपी को इ जो नंबर है जो मैजिक फिगर है सरकार बनाने के लिए 113 है तो बीजेपी की टार्गेट 140 है तो इस विश्वास के साथ बीजेपी अपने तमाम आला नेताओं को मैदान में उतार रही है कई केंद्रिय मंत्री कई बीजेपी के वरिश नेता करनाटक में विजे संकल प्यात् कांतिम दिन होगा दावनगिरे में जहां प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इसमें भाग लेंगे और लोगों को संबोधित करेंगे कितना असर पड़ता है जनता के ओपर कांग्रेस और बीजेपी की कोशिशों का ये अभी कहपाना मुश्किल है जनता तै करेगी फिलाल आप हमारे साथ बनी रहें यहां पर हम खास महमानों को इस पूरी चर्चा में जोड़ना चाहते हैं हमारे साथ में एम जी महेश जो की कांग्रेस के समर्थ तक भी माने जाते हैं तो हम उम्मीद करते हैं कि कांग्रेस की बातों को भी वो अपनी तरफ से शायद रख सके कोई ऐसा दबाव तो नहीं है लेकिन निश्ची तोर पर साथी साथ आर राजा गोपालन जी जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं वो भी हमारे बने हुए हैं इस पूरी खबर पर इस पूरी चर्चा पर बातचीत करने के लिए रिशी मिश्रा जी अगर आपके साथ इस पूरी चर्चा की शुरुआत करना चाहें ये समझना चाहें कि आखिर जो भारत जोडो यात्रा थी उसमें हमने देखा कि डीके शिवकुमार और स साथ लेकर एक साथ उनका हाथ पकड़ कर चलते हुए दिखाई दे रहे थे राहूल गांधी आखिर क्या मजबूरी है ऐसा लगता है कि कहीं इन दोनों नेताओं की जो आपस की गुडबाजी है वो पार्टी पर भारी पड़ेगी या फिर एंटी इंकंबंसी फैक्टर का प्रणिडिशन है पैचारिक मद्वेद किसी भी सह को लेकर हो सकता है और यहर पार्टी में है अवधी भाजपा की बात करें तो एड़ुरपपा और बरत्मान मुक्मंत्री हैं उनके बिश कैसे रार हैं यह आप हम सब जानते हैं और उनको मनाने के लिए नेंद्मुदी ज जी को दो-दो बार उनको मंच पे बुलाके नमसकार करना पडता है तो यह रृुरिस हर पार्टी में होता है रृ longing कॉंकि कॉंग्रेस में लोग्तंत्र है रहेर इद आप पारट्री कॉंग्रेस ही एक आशी पार्टी है जहां चुनाववी प्रेक्रिया से अध़्क्ष का चुनाब होता है और ये सोभाग की बात है कि जो मलिकारजुन खड़गे साहब है कनाटा से आते हैं एक मजदूर का बेटा आते हैं और निशी थी भारत जोरो जात्रा का फायदा कॉंग्रेस को अगयमी चुनाब में होगा और कॉंग्रेस कुन मेजरोटी से सरकार कनाटाटा है तो एक सवाल ये भी लोग उठा रहे हैं लगातार की क्या मलिकारजुन खड़गे के पास पावर सचमुच में हैं वो सचमुच अध्यक्ष की पावर एंजॉय कर रहे हैं या फिर पार्टी का चेहरा जिस तरह से राहूल गांधी हैं और गांधी परिवार के पास ही वो किस तरह से नहीं है जो कोई सता पर आया है यह एक मतभेद है मनभेद कुछ नहीं है और मनभेद जादा बीजेपी में है किस तरह से आगे बढ़ने के तैयारी कर रहे हैं आप लोग करनाटक का लोग समझ गये वो कांग्रेस है तो तूट गया दो तो अलग अलग अपैसे वो कैंपेंड कर रहे है और दे कर पीपल अफ कर नाटक का आज़े अब और अड़ पर आ बड़ी दिवीशिए दिविशन इन पार आप वो पूरा प्रोसस में चल रहे है करनाटक मैं अभी लोग आईसा एंथूजीाँस अमें वो मोदी जी का वो क इस के रैले में लाको लोग लोग जो लोग सुन पा रहे हैं अबने अगर आप रोटेट कर लेंगे तो दरशक आपकी तस्वीर भली भांती देख सकेंगे अभी वो आ रही है जी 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 ऑनकी ऑपनी बात जाड़ी है the people of karnatak is very much they are very enthusiasm the visit of the prime minister of this country and the people they are gathering for the rallies is the number is more than 10 lakhs in somewhere of the part of the karnatak aisa a logikata karra a aisa woman hey karnatak me loka is barbie okay i sub up batki atapela hey first time in the history of the karnatak there is a pro incumbency there is no anti incumbency as the part of it the pro incumbency चल रहे है लोग दोनों डबल इंजिन सरकार का बर्वासा आईसा ही रखा है वो मोदी जी का दौरा और करनाटak का 3,5 3 साल का हमारा विकास फिर्वास बीकास 2 जी को आईसा पुषी है वो आने वाले दिन का वो चुनाव हैं सबको सबब सिकाता है जी रिशी मिश्रा जी आपके पास इसके अंदर का जो रिफ्ट है, वो असर डालेगा, क्योंकि ये लगातार देखने में आ रहा है कि ये तो बड़ा कौमन सा हो गया है, कि दोनों पार्टिया एक कहती ही कि ये प्रो-िंकम्बंसी, दूसरी कह रही है, एंटी-िंकम्बंसी है। जो अमिट शाहन साब ने बाद जा करके बोला है, कुमार स्वामी कॉंगर्स को भी टीम कर दिया है, लेकिन मुझे लगता है जो रमेश बीजेपी का स्पोक्सपरसन ने गलत बोला है, कॉंगर्स ने दो गूट करके, ऐसे दो गूट नहीं है, उदर तीन गूट है, क्योंकि म सब्सक्राइब कर दिया है, जो मालवाने उसको उपर, सेकंड तीन, जो आपको पांच क्रोर वोटर से बारा लाख न्यू वोटर से है, बारा लाख न्यू वोटर से में आपको पता लगना चाहिए, ये लोग बिलकुल तिरमोटा डिजिटलेशन, कॉरोना 250 क्रोर को वैक् अधर मोडिको होगा, क्योंकि आक्रोश हो गया है, आम जैनता को बीच में, तीनों कैंडिडेट, सिदरामिया हो, यदूरप्पा हो, कुमार स्वामी हो, ये तीनों इलान कर दिया है, ये आखिर चुनाओ है, अगले चुनाओ में नई लडूंगा करके, क्योंकि उनको पता इस चीज है, तीन विपक्ष उदर है, एक जेडियेस, कांग्रेस, बीजेपी, काटर तो कांटा का तरह ठकर काटर है, मुझे लगता है, जो नरिंदर मोडी के जो छवी है, बीजेपी वोट्स को आजिके, लेकिन नरिंदर मोडी के लिए अदक 50% वोट्स है, वो बिलकुल बीजेपी को आगे लेके जाएगा, जैसे आप को कर्रिस्पोंडनेंट वरू कानम ने बोल रहा था, ये 140 तक तो नहीं, 120-125 में आकर के बीजेपी बैटेगा, कितना भी गणी तार है, कांटा को टकर बोल रहे हैं, ये तो खैर गोटर्स तै करेंगे, दरसल कि कितनी सीटे देनी है, रिशी मिश्रा जी, एक सवाल लगातार जी, हम आपके पास ही आ रहे हैं, तो हमारा सवाल भी ले लिजे और उसके बाद आप अपनी बाद भी उसमें जोडिया का ज़रूर जो आपको जवाब देना है, ये भी समझा चाहेंगे, मलिका अरजुन खडगे भी वही से आते हैं, लेकिर उनके उपर तमाम सवालिया निशान लगाए जाते हैं, कहा जा रहा है कि वो कारकरताओं के अंदर ही संशय है कि क्या वो आला कमान है, और यदि आला कमान है तो उनकी स्थिति क्या है, उनकी पावर्स क्या है, क्योंकि वो कही न कहीं गांधी परिवार क कि खणाओं लेकर आगे चलते हुए दिखाई दे रहे हैं। कि खणाओं लेकर आगे चलते हैं। कि तरफ आगे तो आप उनकी बात करने लगेंगे। और रिशी मिश्रा जी आप भी मिघाले और दूसरे राजियों की बात ना करें। जब डिफरेंसे की बात जाएंगे तो वो सचिन फाइलेट और दूसरे दूसरे नेताओं की बात करने लगेंगे। दरसल मैं सवाल हमारा यही है। लेकिन क्या मजबूरी है कि देश के सबसे इमांदार परदान मंत्री को भस्टाचारियों के सरन में जाना पड़ता है। चारियों मिघाले हो या करनाटका हो। अभी करनाटके के ही एक बीजेपी के MLA के पुत्रों कितने पैसे उनके आफिसे कितने पैसे मिले हैं। अपकी बात आप 10 सेकेंड में खतम करें उसका एम जी महेश जी से इसका जवाब ले लेते हैं। मेरा एक लाइन में तंपूइंट यह है कि बीजेपी को सब्ता कैसी नी चाहिए चाहे उनको ब्रस्टा चाहिए। जहां तक बैचारिक मद्भेद पाद है तो जिस पार्टी में लोकतंत होगा उसमें बैचारिक मद्भेद है। पार्टी इस डिपरेंस कैसा है देखो यह आदर शिकारे करता है। यह आदर शिकारे करता है। करनाटक का ऐसा हमारा आर्गनिजेशन स्ट्रक्चर है। हम पन्ना प्रमुक तक ऐसा काम साले लास्ट वन येर से हम कर रहा है। आज हम येर वेरी कॉंफिडेंट वी विल क्रॉस्ट फिफ्टी प्लेस वन परसेंट आफ दी मार्ट आफ दी करनाटक करनाटक ऐसा हमरा आर्गनिजेशन स्ट्रेंट आर्गनिजेशन का काम चल रहा है भी। लुटी मार्क अव्ड़वन बार्ट पार्ट जिवन राजा गॉपालन जी रहा है तमाम सारी पार्टियां और यह आरोब जो है रिशी मिश्रा लगा रहे हैं कि वा बीजेपी जो है वह भरस्टा चारीयों के शरण में है वह इसको इस सवाबाविक रूप से उनसे एकसपंगे कर सकते। कॉंग्रस क्यों सबस्क्राइब कर रहा है। पाइसा नोट कमारे, राजु गांधी ऐधू गांधी एड़ु रपाजी का जरूती नहीं है। अधुरप्पा जी को नहीं बोलना है आप एडी के बारे में बोलेंगे जो आप इस तरह के तो आरोप कोई भी लगा सकता है देखिए इस तरह किसी को डिबंस नहीं कर रहा हूं आप तीनों अप्रिश्टी बाते रखें लेकिन मैं मैं कहा रहा हूं कि बिना किसी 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 आधार के इस तरह के आरोप तो कोई भी लगा सकता है कहां चपा आपने कहां पढ़ लिया आपके बोला होगा इस तरह के वेल आरोप ना लगा है क्योंकि इससे क्या है कि जो जमारी चाहिए ने सिद्धर में अभी बाहर से आये ते याद होना चाहिए कांगर्स पवर्टका का वो जेडिये से आये चलिए जेडिये से आये ते कांगर्स ही नहीं हो आईशा जी के पास चलता है आईशा जी तमाम ये पूरी बहांस आप देख रही है दरसे सब के बीच में ये समझना चाहेंगे कि जनता के मुद्दे क्या है जनता किस तरह से सोचती है क्या ये जो ब्रश्टाचार के तमाम मुद्दे उठा रहे हैं कट कमीशन ये सारे भी मुद्दे हैं और क्या जो जो महिलाओं को आगे करके कॉंग्रेस सामने आ रही है क्या वो भी एक मुद्दा है किस तरह से आप देख रहे हैं डबल इंजन की सरकार विकास ये सारे क्या कुछ है मुद्दा यह देखिए निकिल हम बात कर रहे थे साइलेंट वोटर की यह सायलेंट वोटर्स में वो तमाम वोटर्स हैं जो beneficiaries हैं जो लाभारती हैं देखें ये voters बात नहीं करते हैं इन्हें जब तक विकास इन तक पहुंचता है और इनकी जिन्दगी सुधरती है ease of living की बात जब होती है सबका साथ सबका विकास इन्हें नजर आता है ground पर तो ये समर्दी योजना हो ये तमाम जो central flagship schemes है करनाटक की कोने कोने तक हर जिले तक पहुंचाई गई हैं तो ये तमाम योजनाएं हैं ये तमाम विकास इन्हें जो लोगों तक पहुंची हैं तो लोग इसको जरूर देखेंगे और दूसरी तरफ जो आरो प्रत्यारों की बात चल र ये तो भ्रष्टचार का मुद्दा जो है तमाम राज़ितिक पार्टियों में जब जब सता में रही हैं चलता रहा है और कॉंग्रेस ने लगातार भ्रष्टचार का मुद्दा उठाया है और कुछ समय पहले तक काफी शौर मचाय था कि करनाटक में जो कॉंस्टरिबल र हिरासत में लिया जा सकता है लेकिन अभी तक कॉंग्रेस इसमें नाकाम रही तो ऐसी में ये महज राजनीतिक चीटा किशी करने या फिर एक दूसरे पर आरोप लगाने में अगर कॉंग्रेस इसे अपना वोट बैंक समझती है या फिर किसी एक विशेश वर्क को अपना व समेशा से महिलाएं हो या युवा हो और स्किल डेवलपमेंट हो स्टार्ट अप हो ये तमाम चीजों को चीजों के जरिए सशक्त करने की स्कीम लोगों तक पहुंचाए है तो बीजेपी के पास नरेंद्र मोदी का जो ब्रहमस्त्र है इसके जरिए बीजेपी जाहिर है इस इस भी इसका परत नहीं करेंगी रिशी मिश्राट निकिले जी जी प्रदान मंत्री नहीं असल में असल में दरसल जो बात आईशा ने कहीं कि चुनाओं से पहले आरोप प्रत्यारोप का दौर जो है ये लगातार जारी रहेगा और करनाटक के विशेश्ट विशेश्ट व प्रत्यारोप का दौर ये को ये नया नहीं है जंता किस तरह से जाती है क्या देखती है ये देखने की बात होगी बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुडने के लिए एम जी बहेश जी आपका रिशी मिश्रा जी आर राजा गुपालन जी और आईशा खानम आपक बहुत शुक्रिया इस तमाम बाचीत और जानकारी के लिए उस पूरी चर्चा में हमारे साथ जुडने के लिए